आज की विडियों इंटेस्टिंग होने वाओं रहे है क्योंकि कुछ लोग ने मुझे इंस्टा गॉंप सवाल कर रहे थे कि آپ अपने ड्राइंग में। तो आज में उनके लिए विडियो लेकर आया हूं। तो आज मैं अपनी सारी मेटेरियल जो मैं ड्राइं में यूज करता हूँ, वो सारी में दिखाने वाला हूँ, तो यह वीडियो थोड़ी से जोल होने वाल है, और मज़े भी आने वाल है, तो अगर आप आप आर्टेस्ट नहीं है, तो आपको यह भी पता चलेगा, कि कौन सा मेटेरियल मैं कैसे यूज करता हूँ, तो यह वीडियो लाज तक देखें, लाज तक देखें, तो हेलो गाइज, वेलकम टू ओम बर्मा आर्ट्स योट्व चैनल, मैं हूँ ओम बर्मा, तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं दिखाता हूँ, तो फिलाल में जो ज्यादा यूज करता हूँ, आर्ट लाइन और फेवर कस्टल जो की चिपश्ट प्राइज में वेस्ट पैंसिल है, तो फेवर कस्टल की पैंसिल फोटो फाईव और आर्ट लाइन की वरली 70 रूपीज प्राइज है, तो मैं खॉल के दिखाता हूँ आपको इस पेंशल में आपको 6pcs की सेट मिल जाती है तो HVC jyoh start होती है तो HV,2V,4V,6V,8V,10V आपको ग्रेट मिल जाती है तो 10V तक इसमें मिल जाती है आपको पेंशल तो जो कि सही है ड्राइंग करने के लिए नेक्स्ट बात करते हैं फैवर कस्टल की जो कि वर्ली 45 रूपीज में आती है इस पेंसल को मैं नाइप से सार्प करके यूज कर चुगा हूँ तो इस पेंसल में भी सिक्स की सेट मिल जाती है आपको जो कि टूवी से श्टार्ट होत यह भी ले सकते हैं तो नेक्स्ट आपने देखा होगा कि मैंने अश्टेटलर का पैंसल जो आनवक्सिंग और रिव्यू किया था तो वो यह है यह थोड़ी एक्सपेंसिव है और क्वालिटी तो बहतर है ही इस पैंसल में भी आपको सिक्स का सेट मिल जाता है तो ग्रेट क कि सबसे ठीक है मैं यह तीनों रिकमेंड करूंगा कि आप आप लाइन का ही ले यह तीनों में से जो कि सिपेस्ट प्राइज में वेश्ट क्वालिटी देती है जो कि आपको वेश्वी टूवी फॉरवी सिक्स्वी एट भी और टेनवी ग्रेट में मिल जाती है अगर आपक क्सक्यां गच वाथ करते हैं और पन्सों में ज्छादर यूज करता हूँ वह कैमलें जो कि ध्री में हम दिता है ओर एक में यूज करता हूँ और यह बहुत ही कम यूज कर थो ने में तो तो इसके प्राइज है 45 गृपीज यह सोफ्प्ट एंडी अविवलीर्म इमेही हो पासब्स्ट ईयो जदनार्गती हैं और मेडियम मैडियम होती और हाड ही यह मेंष ti यूज कर रहा हूं रहा हूं यह लिए न्यू मैं और ने कट एक तो यह मैं आच। तो फिलाल यही है नेक्स्ट बात रहते हैं कलर पैंसिल की तो मेरे पास है अश्टेटलर की लोना वाटर कलर पैंसिल तो जिसके साथ आपको ब्रस मिलते हैं और है कैमलें का कलर पैंसिल तो मैं अस्टेलर का लोना वाटर कलर पेंसिल को निकाल के आपको दिखाते हूं यह 36 सेड में है जो अठारा आठारा आपको इस तरह से पैकिंग में मिलती है तो नेक्स्ट वीडियो में आपको इसे यूज करने के लिए बताऊंगा कि किस तरह से आप इसे यूज कर सकते हैं इसके साथ आपको ब्रस भी मिलती है जो कि आप बातर यूज कर सकते हैं इसमें इसकी प्राइस की बात करें तो यह 1,330 रूपीज की है एक और मेरे पास कलर पैंसिल है जो कि रॉम्स की है यह है यह अच्छी क्वालिटी है मेरे कॉमेंड करोंगा कि आप कर लूज करना चा देखो गई इसमें मैं आर्ट अलाइन का करिफाइट पैंसिल पार रखा हूँ तो इसे अलग रखता हूँ डॉम्स की जो कलर पैंसिल है मेरे पास वो 20 सेट्स में है मेरे पास तो ये भी अच्छी है इसे भी मैं ड्राइंग बना चुका हूँ मेरे पास फिक्सेटिव है जो की ड्राइन का सुरचा कव पूद सकते हैं चाह इस एक्पोर्टेंट है यह आस्पडिय कोमप्लेट होने का देना इसे आपर से स्वीसिष्पैय किया हुआ फिक्स हो जाता है वो छुटता नहीं है जल्दी तो यह सिर्फ मैं ओर्डर के वर्क में यूज करता हूं तो यह मैंने 500 रुप्य में ओर्लाइन मंगवाए था यह मार्केट में बहुत ही कम मिलती है अगर आपको चाहिए तो आप और लाइन मंगवा सकते हैं तो नेक्स्ट वाटर कलर की बात करें तो मेरे पास तो नहीं है गाईज तो लोगडाउन में अभी एक सोप पे मिली थी अब सरा की जो की सिर्फ शिक्स कलर ही था तो मैंने ले लिया बट यूज करने पर सही नहीं ल इस्ट्रगम पर फोलो नहीं किया है तो फोलो कर ले आप में वहाँ चैनल से रिलेटेट पोस्ट डालता रहता हूं जो ड्राइंग होना तो उसकी भी पोस्ट करता हूं लिंक डिस्क्रिप्सिप्सटन में मिल लियागा आप वहां से आप जा सकते हैं इस्ट्रगम पर आई तो नेक्स्ट ट्राइ करूंगा इससे कुछ बना कर आपको दिकाऊंगा इसकी प्राइज की बात करें तो 172 रुपीज की है इसकी प्राइज यह है आटिस्ट वायल कलर जो कि टूल सैट्स में है तो इससे में यूज कर चुका हूं हूं यह वेस्ट कोईल की लगी मुझे अच्छी लगी तो जब मेरे यूट्व चनल नहीं था उस टम में इसका यूज कर चुका हूं इसके साथ वाल आती है अलग से वह मिक्स करने के लिए इसका अगर आप ड्राइंग दखना चाहते हैं तो आप मेरे इस्टा पर देख सकते हैं डिस्क्रिप्सन में लिंक में है तो आप देख सकते हैं इसकी प्राइज 400 रूपीज और वाल की 100 रूपीज था इसका अगरे मेरे पास ज्यादा क्लेक्शन में उनल जो है दिका दिता हूं तो फर्स्त तूमबों मोशीवराइज्ज जो की हैर वगरा में में यूज करेता हूं सब्सक्राइज और ठर्ट है और श्टेदिलर का पैंसल ए रेजर फूर्थ है ने रेवयल आर्ट एर्ट इं और फॉर्थ है नॉर्माली रहे तो शाटनर भी मेरे पास कोई खास नहीं है मेरे पास अपसरा की है तो पस यही यूज़ कर रहा हूं अभी आप कोमेंट करके बताना आपको किस मेटेरियल पर डिटेल वीडियो चाहिए मैं ट्राय करूंगा बहुत की जल्द आपको वीडिय के लिए बात करें तो मैं पहले पैंटिंग ब्रस यूज़ करता था बट वह सही नहीं है मैंने फिला लावी मेकप ब्रस लिया है तो इसका रिजल्ट वह पैंटिंग ब्रस से कुछ बहतर है ब्लेंडिंग के लिए तो आपको प्रस्टम लियाते जो कि अच्छी है बट मैं ज़्यादे यूज़ नहीं करता हूँ नियूज़ ही रखा हुआ है मेरे पास सारा आप यह यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो आप को टन वाट्स भी उच्छे रिजल्ट देते हैं या फिर आप टीशू पेपर भी यूज़ कर सकते हैं यह भी ट्राइंग में असमूत ब् आपको तो यह कभी ट्राइ करके देखना है इससे बहुत आपकी ग्राइंग वेश्ट हो सकती है तो आप इसे ट्राइज जरूर करना तो नेक्स्ट में बात करते हैं मैं करेकल पैंसिल की जो की 0.5 mm की है सारी मेरे पास जिसका जादा यूज आउटलाइन में कहता हूं तो इस में बना लेता हूं और एच्वी तो आउटलाइन के लिए मेरे पास थ्री ट्रैक को मेरे पास यह जो रेड़ वाली है इसमें मैं टूली लगा के रखता हूं तो अब बात होते हैं हाइलाइट के लिए तो मेरे पास है सकुरा का वाय डिजल पर और अप सहरा का ग्लास मार् जिसका मैं बहुत कम यूज करता हूं एरेजर ही ज्वादा हैलाइट करता हूं एरेजर से इसी से में ज्दा यूज कर लेता हूं और मेरे पास ट्राइंग मेटरियल में एक ट्रेप है और की बात करें तो मैं तो आपको दिखाता हूं या विश्कार तो यह ज्यादधा अभी फिलाल जो विश्कार बना रहां वह एथरी सेज में बना रहाँ तो यह एथरी ही आपको तो इस बीडियों में इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी बाई बाई टेक केर वीडियो पसंद आए तो सेर जरूर करें